यह देखिए भीया हम अपनी गाउं के बगल में एक सरकारी नर्शरी है साहाब गंज तो यही साहाब गंज ब्लॉक में हम आये हुए हैं भी तो यहां से करॉंदे का पेंड और बेला का पेंड खरीद रहे हैं वो देखिए जो नर्शरी का आदमी है वो देखिए को वहां से करॉंदे का पधा निकाल रहा है अबिजित निकालने के बाद में आपको दिखांगा करॉंदे का पेड़ कों और यह देखिए यह सारे इधने के यह हूं यह सारे बेचने के लिए यह बहुत बड़ी गवर्मेंट नर्सरी है और बहुत अच्छे-च्छे पेंड पोदे यहां पर मिल जाते हैं चाहें आपको फूल का हो या फिर किसी सो प्लांट का हो या फिर अच्छे चीए देखिए सीशों का पेड़ है यह सारे कल्मी आम के पेड़ हैं जो आप देख र पर यह नर्सरी है अभी कुछ दिन से चुट्टियों का काम चुट्टी चल रही थी इसलिए तो बहुत लोग आई भी नहीं है यह देखिए सो प्लांट यह देखिए अम्रूद का पौधा आप देख रहे हैं और दूसरी साइड में बहुत सारे गुलाब और उनसबों का देखिए आयरा है यह देखिए आम यह सारे कलमी आम उदेखिए कलमी अमरूद और यह सहाब गंच बलॉक है यह सारे सहाब गंच ब्लॉक में है और चलिए आपको घुमाते हैं साहाब गंज व्लॉक ये देखिए ये कुवा है ये सिचाई के काम आता है ये टूब विल ये देखिए जो मैंने आपको बताया था मरूद के पौधे हैं ये सो प्लांट ये देखिए गुलाब के पौधे हैं कि ये अपना कार्याला है सहाब गंज का ये देखिए यह सोक का पेंड यहां आपको जो भी पेंड पोदे चाहिए वो बहुत ही कम दाम में मिलता है गवर्मेंट के थ्रूं वह पीछे एक बड़ा पेंड है कटहल का मैं आपको कटहल का वरिक्षि दिखाता हूं ये देखिए अदें परिए सारे सोव अमर्ड़न प्लांट है कि य देखिए यह जो पेड है बड़ा यह कटहल का पीड़ है मैं इस पर अपने सीजन में वैसे तो यह सारे ही फल को जहाड़ देते हैं पेड़ों पोड़ नहीं लगने देतेures क्योंकि इन्हें वो बेचना होता है इससे नए पौदे तियार करना होते हैं यह देखिए बंद होने और खुलने का टाइम है और वो देखिए वो जो लगा हुआ है कौन-कौन से पेंड है आपे मिलेंगे उसकी सारी डीटेल और यह देखिए काफी हरा भरा है काफी यह आप जो चाहो आप वाजिव रेट पे यह ले सकते हूं यह देखिए मौसम्मी के पेंड है अब अगर ध्यान से देखें यह मौसम्मी भी लगा हुआ है इसमें यह चंदौली जिले के सहाब गंज ब्लॉक में है यह देखिए एक से पेंड है आप अच्छे अच्छे और काफी वाजिव रेट पे यहां पर एवलेबल होता है और हमारी रिटवेस्ट है कि आप भी पौध लेके जाये üzरिकष लगाएं क्योंकि आप व्रिक्ष निह लगाओंगे तो आजकल आप देख रहा हो बारिश नहीं हो रही अच्छे से खेती और उमस कितनी हो रही है सारे वरिच काटे जा रहे हैं इसके चलते हो रही है मैं भी लगा रहा हूं आप भी लगाओ यह देखो यह देखो यह शहाब गंज का कि मैं आपको दिखा रहा हूं कौन-कौन से पेड़े यहां पे मिलते हैं अधे देखिए